Ram आएंगे तो अंगना सजाऊंगी, हाँ राम आएंगे तो अंगना सजाऊंगी। दीप जला के दिवाली मैं मनाऊंगी, दीप जला के दिवाली मैं मनाऊंगी। मेरे जन्मों के सारे पाप मिट जाएंगे, राम आएंगे।
Hello and welcome friend, मैं हूं मुजफ्फर चौधरी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल perfectreaction. और दोस्तों, इस वक्त हम रहीम यार खां के इलाका मोहल्ला कांजुआ के अंदर मौजूद हैं और ये एक जो है यहाँ पर हिंदू कम्युनिटी का इलाका है। उसके अंदर हमारे साथ एक विष्णु पवार जी मौजूद हैं। हम इनसे जानेंगे कि इस इलाके के अंदर जो हिंदू कम्युनिटी है उनके क्या मसाइल हैं और किस तरीके से ये यहाँ पर अपनी ज़िंदगी को गुजार रहे हैं। तो हम इनसे अभी बात करते हैं। नमस्कार सर।
ओम नमस्ते। हिंदू कम्युनिटी यहाँ पे पाकिस्तान में बाकी तो सब खुशहाली है। जैसा कि आजकल इलेक्शन का दौर चल रहा है, तो इलेक्शन में हमारी जो सीटें हैं ना ये बहुत कम है। और जो रिज़र्व सीटें हैं इसको बढ़ा करके 15 नहीं तो कम अज़ कम 12 कर दिया जाए।
अच्छा।
और बामुश्किल जो है कभी जो है ना सीट मिल जाती है हिंदू कम्युनिटी को पंजाब में।
अभी जो पंजाब असेंबली में टोटल सीटें कितनी हैं?
पंजाब असम्बली में टोटल सीटें मेजॉरिटी की तो अलग हैं, लेकिन मिनॉरिटीज़ की 8 सीटें हैं। तो
अच्छा, 8 में से अब ये आपको अंदेशा है कि एक भी जो है हिंदू कम्युनिटी को शायद मिले या ना मिले।
हाँ हाँ, हिंदू कम्युनिटी को
अच्छा, यहाँ पर मैं पहले इस इलाके की बात करता हूँ आपसे। ये बताइए कि यहाँ पर अंदाज़न कितने जो हिंदू कम्युनिटी के लोग रहते हैं?
यहाँ पे 300 घर हैं तकरीबन, 2 3 4 मोहल्ले हैं यहाँ पे।
अच्छा जी। अच्छा जी। तो ये मोहल्ले, इस मोहल्ले का नाम क्या है?
तो इस मोहल्ले में, हाँ इस मोहल्ले में ये मेन कांजू मोहल्ला है, कूचा मारवाड़ी ये है। हाँ जी जी, ये जो हमारे पीछे मंदिर रामा पीर जो है, रामदेव जी महाराज मंदिर है ये, वहाँ पे हम खड़े हुए हैं।
कूचा मारवाड़ी। अच्छा। अच्छा अच्छा। तो यहाँ के जो लोग हैं ज़्यादातर उनका पेशा क्या है? कोई जैसे आम मुस्लिम कारोबार बिजनेस करते हैं या कोई स्पेशल भी काम हो है आप लोगों का अलग से भी है, या मिलजुल के यहाँ पर सारा काम होता है?
यहाँ पे जो महाराज कम्युनिटी है वो शादी ब्याह और जो है ये मंगनी और ये चीज़ें जो करती हैं, और जो हमारे बाकी कम्युनिटीज़ हैं और महाराज भी कपड़े की दुकानें हैं और शोभा है दुनिया के जो भी हैं मतलब दुकानें हैं, और कुछ लोग करते हैं सिलाई वगैरह भी करते हैं। तो ये ऐसे हैं।
सही सही। तो ये सारी कम्युनिटी के लिए मंदिर एक ही है या इसके अलावा और भी मंदिर हैं?
इसके अलावा हमारा यहाँ पे अकबर रोड पे है एक दरबार, वो तो इससे खुली जगह है, और वहाँ पे भी जो है शिवालय भी बना हुआ है, और भील नगर है यहाँ पे नज़दीक मंदिर हैं हमारे यहाँ पे, और मंदिरों में हमें पूरा मन है, मतलब यहाँ पे मुस्लिम लोग हमारे साथ अच्छे से रह रहे हैं, मतलब हमें कोई परेशानी नहीं होती।
अच्छा। हम्म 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 हम्म। अच्छा, आप बता रहे थे कि आपकी जो सीटें हैं वो बहुत कम हैं। ये पीछे ज़रा दिखाएं, ये भी एक जो हमारे MNA हैं ये इनका भी लगा हुआ, साथ में आप सबकी तस्वीरें भी नीचे लगी हुई हैं। तो ये आप इनको जब सपोर्ट करते हैं, आप इनसे अपने मुतालबात नहीं रखते कि हमें थोड़ा सा हमारी कम्युनिटी के लिए भी बात करें, हमारे हकूक़ के लिए भी बात करें? तो ये लोग आगे जाकर बात करते हैं। मैंने अभी रिसेंटली सुना था मियाँ नवाज़ शरीफ की जो पार्टी है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़, उन्होंने भी बात की थी कि हम हिंदू कम्युनिटी के ऊपर ख़ास तौर पर इस दफ़ा उनके हकूक़ के लिए काम करेंगे। तो कोई यकीन दहानी कराते हैं ये?
बिल्कुल कराते हैं, लेकिन देखें जी, हमें जो है असेंबली में जब हमारी जो होगी ना तो वो असेंबली में हम बात करेंगे।
हम्म
ये तो पाकिस्तान में गवर्नमेंट लेवल की बातें हैं ना, इसके लिए बिल होगा तो ये वहाँ पे सीटें जब बढ़ेंगी, हिंदुओं के लिए 2 सीटें जो है मखसूस सीटें ज़रूरी है पंजाब में।
हम्म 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 हम्म।
जैसा कि हमारी जो आबादी है क्रिश्चियन के बराबर आबादी है, तो हमें भी जो है 2 सीटें मखसूस लाजमी मिलनी चाहिए।
अगर आप बात करें इस इलाके के अंदर रहीम यार खान, सादिकाबाद, ये खानपुर, इस सारे एरिए में काफ़ी सारे हिंदू बरादरी मौजूद है। उसके अलावा आप जैसे बता रहे थे कि सियालकोट के अंदर भी हैं, तो काफ़ी तादाद में पंजाब के अंदर भी हिंदू कम्युनिटी है।
पंजाब में बहावल नगर में बेशबहा लोग बैठे हैं हिंदू कम्युनिटी के, मुल्तान में है, बहावलपुर डिस्ट्रिक्ट में है, और रहीम यार खान डिस्ट्रिक्ट तो भरा हुआ है, चारों तहसीलें भरी पड़ी हैं।
हम्म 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 हम्म
तो यहाँ पे जो है ना हमें मिलती नहीं है सीटें, मतलब तो हमें भी तो मिलनी चाहिए ना तर्जुमानी हिंदू बरादरी की।
हम्म हम्म
हमारा हिंदू कैंडिडेट जो है एक लाजमी पंजाब असम्बली में होना चाहिए। वो मुश्किल से खदशा होता है कोई बन गया।
हम्म हम्म
पिछली बार 92 के बाद 2013 तक कोई नहीं बना, फिर 13 में नून लीग का एक हमारा बना कांजी राम, उसके बाद दशरथ चौहान बना।
हम्म हम्म
उससे पहले हमारे बनते थे सेठ सुरता राम, वो सिलेक्टेड नहीं होते थे, इलेक्शन होते थे।
हम्म हम्म
तो वो उसके बाद मैं लाला मेहरलाल भील बना था और बारथा राम साहब बने थे।
हम्म
तो ऐसे दीगर लोग बने थे, मतलब तो वो पहले हमारे प्रॉपर बनते थे।
हम्म हम्म।
तो अब जो है हमें कर दिया रिज़र्व, और उसमें कभी हिंदू आता है कभी नहीं आता।
नहीं, ये रिजर्व सिस्टम आप समझते बेहतर है या पहले जो इलेक्शन वाला सिस्टम था वो बेहतर था?
सिस्टम सारे बेहतर हैं, मतलब हमें तर्जमानी मिलनी चाहिए।
हम्म हम्म
2 सीटें हों कम अज़ कम, उसमें से हिंदू जो है ना हमारे पंजाब में तर्जमानी करे, तो ये हो जाए तो हमारे लिए सबसे बेहतरीन है।
हम्म हम्म। ये भाई बात कर लेंगे थोड़ी सी। आपका नाम क्या है वैसे, नाम बता दें।
अमीरा जी।
क्या करते हैं आप?
ये मजदूरी मेहनत,
अच्छा अच्छा,
खेती बाड़ी करते हैं।
खेती बाड़ी का।
कहाँ पे रहते हैं, कहाँ पे, यहीं पे रहते हैं या?
नहीं, यहाँ पे
छः चक।
हम्म। अच्छा, मुझे कोई दोस्त है हमारे, वो कहते थे कि जो हमारे ये चोलिस्तानी इलाका है वहाँ के जो लोकल कोई जैसी आपकी बोली है उसके अंदर कोई थोड़ी सी बात करके आप आपस में थोड़ी सी कोई बात करके बता दें, ताकि वो किस तरीके से आपकी जो आप कौन सी बोली बोलते हैं आपस में जो।
नहीं। नहीं, मैं ये आपसे बात कर सकता हूँ, इसमें ये नहीं है, बिल्कुल समझ आएगी।
हम्म। मुझे समझ आ जाएगी आपकी बात?
हम जो है ना यहाँ पे अपनी बोली ऐसे बोलते हैं कि
मुझसे मेरा नाम पूछे, आपका नाम क्या है?
थारो नाम की यारो।
हाँ, मेरा नाम मुजफ्फर है जी।
और केत बैठा होते हैं,
मैं फैसलाबाद में रहता हूँ।
की काम करता थे?
मैं वहाँ पर मेरा यूट्यूब चैनल भी है और साथ में मेरा कपड़े का काम है।
हाँ, तो ये कितनी आसान है, आपको समझ आ रही है ना? तो मतलब ये बोलियाँ तकरीबन एक जैसी हैं, क्योंकि हम लोग ना यहाँ पे पाकिस्तान बनने से पहले के रहायशी हैं और हमारे साथ मुस्लिम लोग हैं।
जी बिल्कुल आ रही है। हम्म हम्म
ये जो रियासत थी तो रियासत में हम लोग सब वसेब के वासी हैं, हम भाईचारे से रहते हैं।
हम्म। अच्छा।
इसमें बोलियाँ अलग अलग है, सराइकी बोली और हमारी बोली तकरीबन मिलती हैं।
आपकी बोली का नाम क्या है, इसको क्या बोल?
ये मारवाड़ी बोली है।
मारवाड़ी बोली बोल। अच्छा।
हाँ, इसको राजस्थानी में है, मतलब राजस्थानी में अलग अलग बोलियाँ हैं, ये मारवाड़ी है, राजस्थानी की शाख है।
हम्म हम्म हम्म। चलिए, अब थोड़ा हमें मंदिर जो है वो भी दिखा दें, और साथ में ये भाई आए हैं, ये भजन हमें
जी जी, भजन वाणी जो होती है ना, ये हमें मारवाड़ी में सुनाएंगे वाणी, और आपको बड़ा उसमें आनंद आएगा।
जी। हम्म। अच्छा, चलो जी अंदर आ जाए फिर। उससे पहले हमें ज़रा ये जो बताइएगा, ये जो मूर्ति है इसके बारे में थोड़ा सा। आगे आ जाइए।
ये रामदेव जी अवतार हैं जी, ये हमारे राजस्थान के ही हैं।
जी जी
अजमल देव जी इनके वालिद साहब का नाम था।
जी जी।
तो इन्होंने जो है वो एक राक्षस था भैरव, वो इंसानों को तंग करता था, तो उनको ख़त्म करने के लिए इन्होंने जन्म लिया था, अवतार लिया था।
हम्म हम्म। अच्छा।
तो इंसानियत की फलाह के लिए, क्योंकि वो इंसानों को तंग करता था राक्षस, उनके
हम्म हम्म। क्या नाम क्या बताया आपने इनका?
इनका नाम है रामदेव जी अवतार, बाबा रामदेव जी अवतार।
अच्छा। हम्म
भैरव राक्षस जो था ना, वो लोगों के चराहों के भेड़ बकरियां, जानवर और ये जो है वो उठा के ले जाता था और इंसानों को तंग करता था, क्योंकि वो शैतानी अमल उसका हो गया था, वो आदम खोर हो चुका था।
हम्म हम्म हम्म। सही। अच्छा।
उस आदम को खोर को ख़त्म करने के लिए रामदेव जी ने अवतार लिया था।
हम्म। ठीक। और ये नीचे कौन सी?
ये श्री कृष्ण ने,
बैठ जाए।
ये श्री कृष्ण जी हैं,
अच्छा जी।
इन्होंने जो है आज से 5000 साल पहले जो अवतार लिया था, और ये जो हमारे 9वें अवतार हैं।
हम्म हम्म।
तो इन्होंने वो इनके वो श्रीमद् भागवत गीता साहब इन्होंने जो है वो अर्जुन को सुनाई, और वो हमारी जो आखिरी किताब है मतलब भागवत गीता साहब। कुरुक्षेत्र का जो युद्ध हुआ था, हक और बातिल की लड़ाई थी, तो उसमें श्री कृष्ण भगवान ने हक का साथ दिया और वहाँ पे अर्जुन जब डामाडोल हो गया कि मैं जो इनसे नहीं लड़ सकता क्योंकि ये मेरे रिश्तेदार हैं, कोई मेरे चाचे हैं, कोई मामे हैं, कोई ताए हैं, मैं इनके ऊपर तीर नहीं चलाऊंगा क्योंकि वो जो हैं बातिल थे और ये हक पे था। तो ये निडाल होके बैठ गया कि मैं इनके ऊपर कैसे चलाऊँ, ये मेरे अपने हैं। तो श्री कृष्ण भगवान ने इनको समझाया कि तुझे जो है ना ये काम करना है, तुम्हें बातिल को शिकस्त देनी है। तो फिर इसने धनुष उठाया और फिर वहाँ पे एक श्लोक मैं सुनाता हूँ ख्वाजा दिल मोहम्मद साहब का, तुझे काम करना है वो मर्द कार, नहीं इसके फल पर तुझे इख्तियार, किए जा अमल और ना ढूंढ इसका फल, अमल कर अमल करना हो बेअमल।
ये हम बयान कर रहे हैं। ठीक है। जय बोल रामा पीर की जय हो, जय बोल गणेश भगवान की जय हो। सूंडाला दुख भंजना जो सदा है बाले बे, ओ सारों से पहले सिमरिए ओ तो गोरी नंद गणेश। राग जानू ना रागणी, अरे ना जानू मैं ज्ञान, अरे बीच सभा में बैठ कर मारी लजा रखो भगवान। जय बोल रामा पीर की जय हो। उत्तर दिशा सा स्वामी राजायो, उत्तर दिशा सा स्वामी राजायो, पिछम देश रो मेड़ो। जय बोलो बाबेरी जय बोलो, जय बोलो रामारी जय बोलो, हरे राम नाम हरी जय बोलो, हरि रे नाम हरी जय बोलो, जय बोलो बाबेरी जय बोलो, जय बोलो रे भगता जय बोलो। होली में पहलाज सीधा, होली में पहलाज सीधा, पाप नी आवे नेड़ो। जय बोलो बाबेरी जय बोलो, जय बोलो रे भगता जय बोलो। अजमल जीरी जय बोलो, माता मेणा देरी जय बोलो, जय बोलो रे भगता जय बोलो, जय बोलो रे संता जय बोलो। ताल तंबूरा नौबत बाजे, ताल तंबूरा नौबत बाजे, मरदंग बाजे गेड़ो। जय बोलो बाबेरी जय बोलो, जय बोलो रे संता जय बोलो। लाछा बाईरी जय बोलो, सुगणा बाईरी जय बोलो, जय बोलो रे भगता जय बोलो, जय बोलो बाबेरी जय बोलो। गाया मुख बांधण छूट्या, गाया मुख बांधण छूट्या, पाछड़ियारो मेड़ो। जय बोलो बाबेरी जय बोलो, जय बोलो रे भगता जय बोलो। नेतल देरी जय बोलो, डाली बाईरी जय बोलो, जय बोलो रे भगता जय बोलो, जय बोलो रे संता जय बोलो। संता भगता सहित घनेरो, संता भगता सहित घनेरो, पाप पड़ेरो छेड़ो। जय बोलो रे भगता जय बोलो, जय बोलो बाबेरी जय बोलो। बीरम देवरी जय बोलो, हरजी बाटीरी जय बोलो, जय बोलो बाबेरी जय बोलो, जय बोलो रे संता जय बोलो।
रानी तोड़ा दे आरती उतारे, रानी तोड़ा दे आरती उतारे, तीन भवन रो मेड़ो। जय बोलो बाबेरी जय बोलो, जय बोलो बाबेरी जय बोलो, रामा पीररी जय बोलो, महादेवरी जय बोलो, माता शेरा वाली री जय बोलो, श्री कृष्ण भगवान री जय बोलो, राम भगवान री जय बोलो, हनुमान री जय बोलो, जय बोलो रे भगता जय बोलो, जय बोलो रे संता जय बोलो। अरे उत्तर दिशा सा स्वामी राजा आयो, उत्तर दिशा सा स्वामी राजा आयो, पिछम देश रो मेड़ो। जय बोलो बाबेरी जय बोलो, जय बोलो रे भगता जय बोलो। जय बोल रामा पीर की जय हो।
आपका नाम क्या है जी?
करण नाम है मेरा।
कब से ये आप भजन गा रहे हैं?
ये 2-3 साल हो गए। जी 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 जी, मेरे उस्ताद हैं नरसिंह भगत हैं, वो मेरे उस्ताद हैं, उनसे सीखा।
अच्छा, तो किसी से सीखा आपने? अच्छा जी।
ये मारवाड़ी हमारा कल्चर है, जकतारा वगैरह, ये मारवाड़ी ज़बान में आरती है रामा पीर की।
अच्छा जी। जी, हमें तो समझ नहीं आई आप क्या कह रहे हैं, ये जो हमारे लेकिन देखने वाले उनको ज़रूर ये समझ आएगी।
जी जी
मारवाड़ी हमारे बहुत सारे, ये राजस्थान की बोली है।
जी जी, हाँ ये राजस्थान की बोली है, यानी कि इंडियन भजन ये फिर थोड़ा फ़र्क होता है लफ्ज़ों का। जैसे हम इधर हमारा ये रियासती है, थोड़ी रियासती ज़बान हम टच हो गए हैं इस तरह। प्योर तो मारवाड़ी हम हमारे बुज़ुर्ग है ना, कुछ अल्फाज बोलते हैं वो हमें भी नहीं समझ आती है।
सही,
हाँ, बाकी ये मारवाड़ी में है बिल्कुल।
बहुत शुक्रिया जी। जी बेटा, क्या नाम है आपका?
जानवी पवार।
अच्छा जानवी बेटा, पढ़ती हो आप?
यस।
कौन सी क्लास में?
4B।
Fourth में पढ़ती हो। हमें क्या सुना रही हो आज?
भजन।
भजन सुना रही हो? चले सुनाओ फिर।
राम।
मेरी झोपड़ी के भाग आज खुल जाएंगे, राम आएंगे।
मेरी झोपड़ी के भाग आज खुल जाएंगे, राम आएंगे। हो राम आएंगे, आएंगे राम आएंगे। हाँ राम आएंगे, आएंगे राम आएंगे। मेरी झोपड़ी के भाग आज खुल जाएंगे, राम आएंगे। राम आएंगे तो अंगना सजाऊंगी, हाँ राम आएंगे तो अंगना सजाऊंगी। दीप जला के दिवाली मैं मनाऊंगी, दीप जला के दिवाली मैं मनाऊंगी। मेरे जन्मों के सारे पाप मिट जाएंगे, राम आएंगे। मेरे जन्मों के सारे पाप मिट जाएंगे, राम आएंगे। मेरी झोपड़ी के भाग आज खुल जाएंगे, राम आएंगे। हाँ राम आएंगे तो अंगना सजाऊंगी, हाँ राम आएंगे तो अंगना सजाऊंगी। हो राम आएंगे, आएंगे राम आएंगे। हाँ राम आएंगे, आएंगे राम आएंगे। मेरी झोपड़ी के भाग आज खुल जाएंगे, राम आएंगे। हो राम झूलेंगे तो पालना झुलाऊंगी, हाँ राम झूलेंगे तो पालना झुलाऊंगी। मीठे मीठे को मैं भजन सुनाऊंगी, मीठे मीठे को मैं भजन सुनाऊंगी। मेरी जिंदगी के दुख सारे मिट जाएंगे, राम आएंगे। मेरी जिंदगी के दुख सारे मिट जाएंगे, राम आएंगे। मेरी झोपड़ी के भाग आज खुल जाएंगे, राम आएंगे। हो राम आएंगे तो, हो राम आएंगे तो, हो मैं तो रुच रुच भोग लगाऊंगी, हाँ मैं तो रुच रुच भोग
दूसरा शुरू कर दो।
माखन मिश्री मैं राम को खिलाऊंगी, माखन मिश्री मैं राम को खिलाऊंगी। प्यारी प्यारी राधा प्यारे श्याम संग आएंगे, राम आएंगे। प्यारी प्यारी राधा प्यारे श्याम संग आएंगे, राम आएंगे। मेरी झोपड़ी के भाग आज खुल जाएंगे, राम आएंगे। हाँ मेरी झोपड़ी के भाग आज खुल जाएंगे, राम आएंगे। हो राम आएंगे, आएंगे राम आएंगे। हो राम आएंगे, आएंगे राम आएंगे। मेरी झोपड़ी के भाग आज खुल जाएंगे, राम आएंगे।
क्या बात, क्या बात, बहुत।
ऐसा डमरू बजाया भोलेनाथ ने, सारा कैलाश पर्वत मगन हो गया। ऐसा डमरू बजाया भोलेनाथ ने, सारा कैलाश पर्वत मगन हो गया। डमरू को सुनकर जी कान्हा जी आए, डमरू को सुनकर जी कान्हा जी आए। कान्हा जी आए संग राधा भी आए, कान्हा जी आए संग राधा भी आए। वहाँ माँ राधा का मन भी मगन हो गया। ऐसा डमरू बजाया भोलेनाथ ने, वहाँ सखियों का मन भी मगन हो गया। ऐसा डमरू बजाया भोलेनाथ ने, ऐसा डमरू बजाया भोलेनाथ ने, सारा कैलाश पर्वत मगन हो गया। ऐसा डमरू बजाया भोलेनाथ ने, सारा कैलाश पर्वत मगन हो गया। डमरू को सुनकर जी गणपत जी आए, डमरू को सुनकर जी गणपत जी आए। गणपत जी आए संग कार्तिक भी आए, गणपत जी आए संग कार्तिक भी आए। माँ अम्बे का मन भी मगन हो गया। ऐसा डमरू बजाया भोलेनाथ ने, माँ अम्बे का मन भी मगन हो गया। ऐसा डमरू बजाया भोलेनाथ।